नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। अभी आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है Western Coalfields Limited के अंतर्गत और इसमें जो अप्लाई कर पाएंगे छात्र केवल केवल आईटीआई के छात्र ही फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यदि आपने आईटीआई कंप्लीट कर रखा है तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। अदर क्वालिफिकेशन के लिए भर्ती नहीं है, केवल केवल आईटीआई छात्रों के लिए भर्ती है। नोटिफिकेशन का डेट मैं आपको यहाँ पर दिखा दूं, आप ध्यान से देखिएगा। सात आठ दो हज़ार तेईस की डेट को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया और इसमें आईटीआई के छात्र अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं आईटीआई के छात्र किन ट्रेड के अप्लाई कर पाएंगे, तो ट्रेड आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ध्यान से देखिएगा। जिसमें साथियों computer operator and programming assistant पहले नंबर पे देखने को मिल जाता है, दूसरे नंबर पे फीटर ट्रेड है, तीसरे नंबर पे इलेक्ट्रीशियन है, चौथे नंबर पे वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक है और यहाँ पर फाइव नंबर पे सर्वेयर देखने को मिल जाता है, छठे नंबर पे मैकेनिक डीजल है, सातवें नंबर पे वायरमैन है और आठ नंबर पे ड्राफ्टमैन सिविल है और यहाँ पर पंप ऑपरेटर एंड मैकेनिक भी देखने को मिल जाता है, टर्नर मशीनिस्ट भी देखने को मिल जाता है। अब टोटल यहाँ पर सीट की बात करें तो टोटल सीट आप यहाँ पर देखिए टोटल आठ सौ पंद्रह, कितना है साथियों आठ सौ पंद्रह है। और ये किस किस डिवीजन में भर्ती निकल के आ रही है तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। जब आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो वहाँ पे पूछा जाएगा कि आप किस वर्कशॉप में फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, अर्थात किस डिवीजन में फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, तो जिसमें ज़्यादातर सीट होगी आप उसमें अप्लाई कीजिएगा। और यहाँ पर साथियों आपको इसका पूरा नाम यहाँ पर देखने को मिल जाता है और ये सभी चीज़ें आप यहाँ पर देख पाएंगे। इसमें साथियों कुछ ऐसे भी है जैसे कि यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड का देखिए तो सिक्योरिटी गार्ड में जो यहाँ पर अलग-अलग जो यहाँ पर डिवीजन का नाम दिया गया है, इसमें यहाँ पर कितनी सीट खाली है ये आपको यहाँ पर काउंट करके दिखाया गया है। और इसमें टोटल आपको यहाँ पर साठ यहाँ पर सीटें खाली देखने को मिल जाती है और इसमें फ्रेशर जो ट्रेड है उसके अंतर्गत आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर सारे एड्रेस को यहाँ पर सही तरीके से दिखाया गया है। जो भी वर्कशॉप है उसका यहाँ पर आपको एड्रेस भी दिया गया है। ये जो यहाँ पर जो लोकेशन पे आप अप्लाई करेंगे उस लोकेशन का पूरा एड्रेस आपको फुल तरह यहाँ पर डिटेल में देखने को मिल जाता है। तो नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। नोटिफिकेशन का लिंक और अप्लाई करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से मात्र आप एक क्लिक करके आप अप्लाई भी कर पाएंगे और नोटिफिकेशन में की पूरी जानकारी आप देख पाएंगे। यदि बात करें साथियों यहाँ पर क्वालिफिकेशन की तो आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ तो कंफर्म हो गया कि इसमें computer operator, programming assistant, fitter, electrician, welder, get gas and electric, surveyor, mechanic, diesel, wireman, draughtsman, civil और पंप ऑपरेटर के छात्र अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप देखिए जो भी ट्रेड से आपने आईटीआई किया है वो आपका यहाँ पर उसका सर्टिफिकेट मांगा गया है। और दूसरी बात ये कही गई है कि आपका जो होना चाहिए एनसीबीटी या एससीवीटी से ही होना चाहिए, अदर से नहीं होना चाहिए। तो सब में एनसीबीटी एससीवीटी देखने को मिल जाता है। इलेक्ट्रीशियन में केवल एनसीबीटी है और यहाँ पर वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक में एनसीबीटी और एससीवीटी दोनों है। उसी तरह सब में देखने को मिल जाता है, केवल यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन के लिए और वायरमैन के लिए यहाँ पर जो है साथियों ये आपका एनसीबीटी और एससीवीटी इसमें भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद ड्रॉपमैन सिविल में एनसीबीटी मांगा गया है और यहाँ पर नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर पंप ऑपरेटर कम मैकेनिक में एनसीबीटी और एससीवीटी दोनों मांगा गया है। तो आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर लीजिएगा। अप्लाई करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सिक्योरिटी गार्ड की यदि बात करें पोस्ट पर क्या क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पर दसवीं पास आपका होना चाहिए और ये आपका दसवीं पास टेन प्लस टू सिस्टम के अंतर्गत होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो उम्र के बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है, तो 18 से 25 वर्ष के छात्र अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें जो छात्र एससी के अंतर्गत आते हैं उनको 5 वर्ष की छूट देखने को मिल जाती है और ओबीसी छात्रों के लिए 3 साल की छूट देखने को मिल जाती है। तो फॉर्म भरने वाले छात्र इस बात को ध्यान रखिएगा। और ये जो साथियों फॉर्म को अप्लाई किया जाएगा ध्यान रखिएगा वो 16/9/2023 इसका फॉर्म भरने का अंतिम तिथि है और जो यहाँ पर डेट काउंट करने का भी जो तिथि है वो यही रखा गया है। इसी डेट से आपका उम्र मिलाया जाएगा। यदि आपकी उम्र 18 से 25 वर्ष हो जाती है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर वितिका अर्थात स्टिपेंड की बात किया गया है, जिसको आप कहते हैं कि ट्रेनिंग के दौरान पेमेंट दिया जाएगा। तो ट्रेनिंग के दौरान जो छात्र आईटीआई का कोर्स एक साल का कंप्लीट करके इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं उनको सात हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ दिया जाएगा। और जो छात्र दो साल का आईटीआई का कोर्स कर रहे हैं करके यहाँ पर आईटीआई आईटीआई करने के बाद अप्रेंटिस करने के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उनको यहाँ पर आठ हज़ार पचास रुपये दिया जाएगा। बाकी जो दसवीं पास हैं जो सिक्योरिटी गार्ड के पद पर अप्लाई करेंगे उनको यहाँ पर छः हज़ार पर मंथ दिया जाएगा। नीचे आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो ये जो ट्रेनिंग आपकी चलने वाली कितने मंथ चलने वाले इसके बारे में आपको जानकारी देखने को मिल जाती है। तो 12 मंथ ये आपकी ट्रेनिंग चलने वाली है। जी हाँ, ये 12 मंथ की ट्रेनिंग है और इस 12 मंथ में आपका ट्रेनिंग समाप्त हो जाएगा। ये काफ़ी अच्छी बात है। यदि बात करें एप्लीकेशन प्रोसेस की तो ये जो फॉर्म आपका भरा जा रहा है ऑनलाइन भरा जा रहा है। और साथियों ध्यान रखिएगा ये आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W western coal in dot in की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस वहीं से आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नीचे आएंगे तो यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया गया है। तो जो सिलेक्शन प्रोसेस आपका होने वाला है साथियों इसमें कोई भी किसी भी तरह का एग्जाम नहीं होने वाला है। ये जो आपका होगा साथियों ये आपका जो होगा मेरिट बेस पे होगा, किसी भी तरह का एग्जाम इसमें नहीं होने वाला। तो बिल्कुल आपको कोई भी घबराने की कोई जरूरत नहीं है एग्जाम को लेकर। अब साथियों आप नीचे आ जाइए स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन और यहाँ पर कंट्रैक्ट के बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है, जो कि ट्रेनिंग का ये आपका कंट्रैक्ट है, तो इसको आप पढ़ लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर जो रखा गया साथियों, यहाँ पर जनरल कुछ कंडीशन रखी गई है जिसको आपको पढ़ना जरूरी है। इसमें यही सभी चीज़ें होती है कि आप फॉर्म भरते समय आप ध्यान रखिएगा ईमेल आईडी आपका सही होना चाहिए, क्योंकि जो भी यहाँ पर जानकारी आपको दी जाएगी वो ईमेल आईडी के माध्यम से ही दी जाती है। तो ये सभी चीज़ें यहाँ पर जनरल है, आप इसको ध्यान रखिएगा। बाकी इसमें यदि बात किया जाए कि फॉर्म कब से अप्लाई किया जाएगा, तो ये आपका एक नौ दो हज़ार तेईस से फॉर्म अप्लाई किया जाएगा। अभी इसका जो है ओपन नहीं हो रही है वेबसाइट और इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और फॉर्म भरने का जो अंतिम तिथि है वो सोलह नौ दो हज़ार तेईस रखा गया है। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी, तो इस वीडियो पर एक लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।